नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं Jaya Gupta. इस विडियो में मैं गीता जयंती का महत्व लेकर आई हूँ। गीता जयंती मार्गशीर्ष अर्थात अगहन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को मनाई जाती है। इस तिथि को mokshda ekadashi भी कहा जाता है। इस तिथि पर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था। गीता के उपदेश आज भी उतने ही प्रासंगिक है जितने महाभारत काल में थे। इनको ग्रहण करने से जीवन में सफलता के द्वार खिल जाते हैं। गीता में सभी परेशानियों का हल छुपा हुआ है। गीता का ज्ञान हमें दुख, लोभ और अज्ञानता से बाहर निकलने की प्रेरणा देता है। गीता के पाठ पूर्वजों को मोक्ष प्रदान करते हैं। नरक की पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए गीता पाठ का श्रवण किया जाता है। इसलिए इस एकादशी को mokshda ekadashi भी कहते हैं। गीता विश्व का एकमात्र ऐसा ग्रंथ है जिसकी जयंती मनाई जाती है। इस ग्रंथ को 18 अध्याय में गीता का ज्ञान लिखा गया है। सिर्फ अर्जुन ने ही नहीं बल्कि बर्बरीक, हनुमान और संजय ने भी भगवान श्री कृष्ण के श्रीमुख से इस गीता का उपदेश सुना था। श्रीमद् भगवद गीता में ज्ञान, भक्ति, कर्मयोग की विस्तृत व्याख्या की गई है। गीता जयंती के दिन शंख का पूजन करना चाहिए। शंख बजाने से नकारात्मक शक्तियां दूर होती है। गीता जयंती के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से उनकी कृपा प्राप्त होती है। भगवत गीता के दर्शन करने मात्र से परिवार में से कलह और समस्याएं दूर हो जाती है। गीता जयंती के दिन श्रीमद् भगवत गीता घर पर लाना अत्यंत शुभ माना जाता है। इससे माता लक्ष्मी स्थायी रूप से घर में निवास करती है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के विराट स्वरूप के दर्शन किए जाने चाहिए और पूजन किया जाना चाहिए। गीता के 18 अध्याय में सत्य, ज्ञान और कर्म के उपदेश है। इससे किसी भी मनुष्य की सारी समस्याओं को दूर किया जा सकता है और उसके जीवन को सफल बनाया जा सकता है। तो आइए जानें जीवन को सफल बनाने वाले गीता के उपदेशों का सार। क्यों व्यर्थ की चिंता करते हो? किससे व्यर्थ डरते हो? कौन तुम्हें मार सकता है? आत्मा न पैदा होती है न मरती है। जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है वह भी अच्छा हो रहा है, जो होगा वह भी अच्छा ही होगा। न तो तुम भूत का पश्चाताप करो, न भविष्य की चिंता करो। वर्तमान जो चल रहा है उस पर ध्यान दो। तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो? तुम क्या लाए थे जो तुमने खो दिया? तुमने क्या पैदा किया था जो नाश हो गया? तुम न तो कुछ लेकर आए थे, ना ही तुम यहाँ से कुछ लेकर जाने वाले हो। जो लिया यहीं से लिया, जो दिया यहीं पर दिया। खाली हाथ आए थे और खाली हाथ चले जाओगे। जो आज तुम्हारा है कल किसी और का था, परसों किसी और का होगा। तुम इसे अपना समझकर मगन हो रहे हो, यही प्रसन्नता तुम्हारे दुखों का कारण है। परिवर्तन संसार का नियम है, जिसे तुम मृत्यु समझते हो वही तो जीवन है। एक क्षण में तुम करोड़ों के स्वामी बन जाते हो, दूसरे ही क्षण तुम दरिद्र हो जाते हो। तेरा मेरा छोटा बड़ा अपना पराया मन से मिटा दो, फिर सब तुम्हारा है, तुम सबके हो। न यह शरीर तुम्हारा है, न तुम इस शरीर के हो। अग्नि, जल, वायु, पृथ्वी, आकाश से बना हुआ यह शरीर इसी में मिल जाएगा। आत्मा स्थिर है, अजर, अमर और अविनाशी है। तुम अपने आप को भगवान को अर्पित करो, यही सबसे उत्तम सहारा है। जो इस सहारे को जानता है वो भय, चिंता, शोक से सर्वदा मुक्त रहता है। जो तू कुछ भी तू करता है उसे भगवान को अर्पण करता चल। ऐसा करने से सदा जीवन मुक्त का आनंद अनुभव करेगा। आपको मेरा ये विडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए। हिंदू धर्म, संस्कृति, सभ्यता, तीज त्योहार, रीति रिवाज, व्रत कथा इत्यादि जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए। जय श्री कृष्ण।